नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है यॉर नॉलेज शो में दोस्तों इमफाल एरपोर्ट पर 19 नवंबर 2023 यानि रविवार को दिखे यूएफो का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है वीडियो को ध्यान से देखने पर वह चीन के जासूसी वाले गुबारे स्पाई बलून जैसा दिख रहा है अब सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या चीन बलून के जरीए भारत की जासूसी तो नहीं कर रहा है तो दोस्तों हम सब अच्छी तरीके से जानते हैं कि चीन कितना धुर्थ है और इसलिए भी क्योंकि चीन का ऐसा ही एक गुबारा इस साल अमेरिका ने मार गिराया था तो ऐसा सोचना भी उचित है क्योंकि शत्रु को मुर्ख समझ लेना ही सबसे बड़ी मुर्खता है तो दोस्तों जैसे ही इंफाल एरपोर्ट पर CISF के जवानों ने इस अंजान उडने वाली वस्तू को देखा तो उन्होंने इसकी सूचना इमीडियेटली एरपोर्ट के निदेशक को दी जिन्हों इसकी जानकारी वायू सेना को दी इस रिपोर्ट के बाद ततकाल भारतिय वायू सेना ने अपने दो राफेल फाइटर जेट्स उस यूएफो की खोज में भेज दिये थे भारतिय वायूसेना ने ततकाल हाशी मारा एरफोर्ट बेस से एक राफेल फाइटर जेट को उस तरफ उड़ाया जहाँ यूएफो दिखा था लेकिन राफेल के राडार पर कोई अंजान विमान या यान नहीं दिखा ना ही पाइलट ने आसमान में कोई ऐसी चीज देखी तो यहां हमें फिर संदे होना चाहिए कि कहीं चीन हमारे लडाकू विमानों की राडार क्षमताओं की जांच तो नहीं कर रहा है फिर इसके बाद जैसे ही पहला फाइटर जेट वापस लोटा इस रिपोर्ट के बाद ततकाल भारतिय वायू सेना ने अपने दो राफेल फाइटर जेट उस यूएफो की खोज में भेज दिये थे भारतिय वायुसेना ने ततकाल हाशिमारा एरफोर्स बेस से एक राफेल फाइटर जेट को उस तरफ उड़ाया जहां यूएफो दिखा था लेकिन राफेल के राडार पर कोई अंजान विमान या यान नहीं दिखा नहीं पाइलट ने आसमान में कोई ऐसी चीज देखी तो यहां हमें फिर संदेह होना चाहिए कि कहीं चीन हमारे लडाकू विमानों की रडार ख्षमताओं की जाँच तो नहीं कर रहा है फिर इसके बाद जैसे ही पहला फाइटर जेट वापस लोटा डबल चेक करने के लिए दूसरा राफेल भेजा गया लेकिन उस इलाके और उसके आस पास कोई भी यूएफो या एलियन शिप नहीं नजर आया लेकिन भारतिय वायू सेना के पूर्वी कमांड ने ततकाल अपना एयर डिफेंस रेस्पॉंस मेकेनिजम शुरू कर दिया तो दोस्तों क्या होता है जासूसी गुबबारा ये सबसे पहले आपको बता दू हलाकि आप मेंसे बहुत लोग ये पहले से ही जानते होंगे तो जासूसी गुबबारा असल में गैस से भरा गुबबारा होता है जो उस उचाई पर उड़ता है जिस उचाई पर आम नागरिक बिमान उड़ते हैं इसके नीचे बेहत जटिल कैमरे या इमेजिंग टेकनालोजी लगी होती है ये जमीन की तरफ देखते हुए अलग-अलग हिस्सों, इमारतों, क्लासीफाइट जगहों, खुफिया स्थानों की तस्वीरें लेते हैं यानि तस्वीरों के जरिए जितनी ज्यादा सूचनाएं जमा हो सकें अब आप पूछ सकते हैं कि यह काम के लिए तो सैटलाइट्स अल्रेडी मुझूद रहता है तो सेम जॉब के लिए फिर गुबबारा क्यों तो दोस्तों अंतरिक्ष से जासूसी करने के लिए आम तोर पर सैटलाइट्स का इस्तेमाल होता है लेकिन ऐसे खुफिया गुबबारों का इस्तेमाल कोई क्यों करना चाहता है असल में सैटलाइट्स को अलग-अलग और्बिट में रखा जाता है इसलिए मनचाहा डेटा या तस्वीर नहीं मिल पाती धर्थी की निचली कक्षा पर घूमने वाले सैटलाइट बहुत क्लियर फोटो नहीं ले पाते लेकिन विमान की उचाई पर उड़ने वाले जासूसी गुबबारे ये काम आसानी से कर देते हैं सैटलाइट अगर धर्थी का चक्कर लगा रहा है तो उसे उसी पोईंट पर आने में करीब 90 मिनट लगेंगे इसलिए फोटो में दिक्कत आती है लेकिन गुबबारे के साथ ऐसा नहीं है ये एक जगह पर काफी देर तक रुख सकता है लगातार तस्वीरें ले सकता है दूसरे सैटेलाइट्स जो जियोसिंक्रोंस ओन अर्बिट में है उनकी तस्वीरें बहुत कम ही स्पष्ट होती है तो अगर कोई चाहे तो क्या क्या कर सकता है इन स्पाई बैलून से ये भी जानना अती महत्वपूर्ण है तो दोस्तो जासूसी गुबारा के नीचे मेटालिक प्लेटफॉर्म पर कई तरह के कैमरे लगाये जा सकते है आजकल जासूसी के लिए इलेक्ट्रो मैगनेटिक स्पेक्टरम वाले कैमरों और राडारों की जरूरत पढ़ती है वो भी लग जाते है इसमें विजिबल स्पेक्टरम पर फोकस ज्यादा रहता है यानि सामान्य कैमरे जैसे ये लगातार फोटो ले सकते हैं जूम इन जूम आउट कर सकते हैं इसके अलावा इन पर नाइट टाइम इन्फरारेड कैमरा भी लगाये जा सकते हैं अब ये भी जान लीजिए कि अपना रास्ता कैसे तै करते हैं ये गुबबारे तो दोस्तो आम तोर पर जासूसी करने वाले गुबबारे हवा के बहाव के साथ बहते हैं लेकिन इनका नेविगेशन किसी तरह के फ्यूल इंजन से किया जा सकता है हालांकि ये मौसम के रहमोकरम पर होते हैं कई बार गाइडिंग यंत्र लगाय जाते हैं ताकि गुबबारे की दिशात्ताय की जा सके अमेरिकी प्रशासन ने दावा किया है कि चीन के गुबबारे में प्रोपेलर लगे थे ताकि उसका दिशा तै की जा सके हालांकि अभी गुबारे के हिस्सों की जांच चल रही है पूरी सच्चाई जांच के बाद ही पता चलेगी अगर कोई विमान या उड़ने वाली चीज, कार्मान लाइन यानि सौ किलोमीटर की उंचाई से नीचे उड़ रहा है तो वह उसकी नीचे मौजूद देश के एर स्पेस में माना जाता है चीन का यह गुबारा तो हवाई जहाज की उंचाई पर था यानि अमेरिकी एर स्पेस में था शिलांग स्थित भारतिय वायू सेना की पूर्वी कमान की इस पूरे घटना क्रम पर नजर बनी हुई है मनिपूर की सीमा नगा लैंड, मिजोरम और असम से लगती है इसके अलावा यह पूर्व में म्यामार के साथ अंतरराश्ट्रिय सीमा साज़ा करता है सभी एजेंसिया हाई अलर्ट पर हैं बॉर्डर पर और खड़े सुरक्षा इंतजाम किये गए है जैसे ही कुछ अपडेट आती है इससे रिलेटेड हम यहीं पर अपडेट करेंगे इसलिए हमारे साथ कनेक्टेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आईकॉन दबा दें ताकि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिलते रहें थैंक यू वेरी मच पर वाचिंग